आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
क्वेश्चन हमारे पास है कि दो रेलगाड़ियाँ विपरीत दिशाओं में 126 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही हैं। जब ये एक दूसरे को पार करती हैं तो उनमें से हो जाती है, ठीक। अब यदि सीटी स्वर की आवृत्ति दो दशमलव दो किलो हर्ट्ज होती है तो दूसरी रेलगाड़ी में स्थित श्रोता द्वारा सुनी गई आवृत्ति में ज्ञात करना है। इसके लिए हमें कंडीशंस भी दी गई है कि एक दूसरे को पार करने के बाद की स्थिति पर हमें स्थित दूसरी रेलगाड़ी पर स्थित श्रोता द्वारा सुनी गई आवृत्ति का मान ज्ञात करना है, जबकि ध्वनि के लिए जो उसकी चाल है वो 335 मीटर प्रति सेकंड दी गई है। जैसा कि बताया गया वैसे कंडीशन हम बना लेते हैं। पहली रेलगाड़ी हमारे पास और दूसरी रेलगाड़ी यहाँ पर है, ठीक है। दोनों की स्थितियाँ अभी हमने बता दी। तो पहली रेलगाड़ी को ए हमने कहा और दूसरी रेलगाड़ी को बी कहा। इसके अलावा क्या क्या दिया गया? इसके अलावा बोला है कि विपरीत दिशा में 126 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ये दोनों चल रही हैं। इसलिए उसके वेग को एक दिशा में दिखाएँ तो ये हमारे पास कितना हो जाता है वी. वी हम कहते हैं ए को, ठीक है, और इसका मान कितना है 126। 126 ये किसमें है किलोमीटर प्रति घंटे पर। अब देखिए इसमें अगर हम गुणा करें पाँच बटे अठारह का तो हमें ये मिल पाएगा मीटर प्रति सेकंड। पाँच बटे अठारह, अठारह सात, और ये कितना हो जाता है सात पंचे पैंतीस, पैंतीस मीटर प्रति सेकंड, ठीक है। ये ए के लिए मान हो गया और बी के लिए भी उतना ही कुछ मान होगा, ठीक है, लेकिन उसकी दिशा विपरीत होगी इसलिए हमने इसे वी बी बोल रखा। वी बी का मान भी कितना पैंतीस मीटर प्रति सेकंड। अब देखिए कुछ टर्म्स इसमें समझने होंगे। जब ये एक दूसरे को पार करती हैं तो उनमें से एक सीटी बजाती है, ठीक है। तो अभी हमने क्या कहा, अभी हम ये कह पाते हैं कि मान लीजिए जो पहली रेलगाड़ी है एस के रूप में हमने उसे स्रोत के रूप में मान रखा और वो सीटी बजाती है, वो सीटी बजाती है तो उसे हम एस बोलेंगे और दूसरी रेलगाड़ी में बैठे व्यक्तियों को हम ऑब्जर्वर या प्रेक्षक या श्रोता कहेंगे, ठीक है। एक स्रोत होता है और दूसरा श्रोता होता है, लेकिन वास्तविक तौर पर जो स्वर की आवृत्ति है वो ध्वनि जो उत्पन्न होती है स्रोत के द्वारा, उसके लिए आवृत्ति का मान वास्तविक रूप से कितना है, एन बराबर उसका मान दिया है दो दशमलव दो दो किलो हर्ट्ज। अगर हम इसे गुणा करें किलो हर्ट्ज के रूप में तो दो हज़ार दो सौ बीस हर्ट्ज के रूप में इसका मान आता है, ठीक है। ये तो वास्तविक आवृत्ति हो गई, लेकिन अलग-अलग स्थितियां हमारे पास बनेंगी। अब ये हमारे पास पहली स्थिति बन जाती है जब रेलगाड़ी एक दूसरे को पार नहीं की हुई है। तो पहली कंडीशन हमारे पास कि रेलगाड़ी एक दूसरे को पार नहीं किए हुए हैं, तो ए हमारी कंडीशन हो जाती है। हम कहेंगे दोनों रेलगाड़ियों के पार करने के पहले की स्थिति, ठीक है। यहाँ पर भी हम डॉपलर के प्रभाव का उपयोग करेंगे और हम ये कहेंगे कि दोनों अगर गतिशील हैं तो पहले हमारे पास जो मान होता है वी ए का वो किस रूप में होगा, वो वी एस के रूप में होगा। जबकि वी बी की बात करें श्रोता, श्रोता के लिए उसका वेग, तो उसे वी ओ के रूप में हमने कह दिया। दोनों की दिशाएं हमें पता है और ध्वनि संचरण की दिशा कहाँ होती है, उसकी दिशा हमेशा स्रोत से श्रोता की तरफ होती है, जिसका मान दिया हुआ हमें वी के रूप में। वी ध्वनि के लिए मान दिया हुआ कितना 335, ये किसमें है मीटर प्रति सेकंड पर, ठीक है। डॉपलर का प्रभाव अगर हम उपयोग कर रहे हैं तो यहाँ पर एन डैश की बात करेंगे जो श्रोता को प्राप्त होती है आभासी रूप से पहली स्थिति पर, ठीक। इसे हम बोलते हैं एन के रूप में। और अभी हम देखेंगे कि श्रोता के सापेक्ष ध्वनि संचरण का वेग कितना है। ध्वनि संचरण का वेग v और श्रोता के सापेक्ष, तो दोनों की दिशाएं क्या विपरीत, विपरीत हैं इसलिए जुड़ जाएंगे, तो v धन we not हम कहेंगे। नीचे ये मान बनता है स्रोत के सापेक्ष ध्वनि संचरण का वेग तो उसे हम बोलते हैं वी ऋण वी एस के रूप में, ठीक है? तो ये हमारे पास बना एन डैश का मान चूँकि हमें निकालना है एन का मान हमारे पास है कि ये मान हमने रख लिया वी का मान हमारे पास बनता है 335 और वी नॉट का मान हमारे पास कितना? 35 ठीक है? तो यहाँ पर 35 हमने जोड़ रखा और नीचे हम 35 को घटा देते हैं, ऋण 35 ठीक? तो यहाँ पर ये 330 हो जाएगा एन डैश का मान हम देखें तो 2220 गुना ये बनता है 370 बटे बनता है नीचे 300 ठीक है? तो ये शून्य शून्य यहाँ पर कट गए 30 और, और ये शून्य भी यहाँ से कट गया, ठीक है? तो एन डैश का मान हमारे पास कितना आ जाएगा? आ जाएगा हमारे पास 2738 हर्ट्ज के रूप में, ठीक है? इस तरह से श्रोता को प्राप्त होने वाली जो आभासी आवृत्ति का मान है उसके वास्तविक आवृत्ति से ज़्यादा 2738 हर्ट्ज प्राप्त होगा, ठीक है? मतलब उसे ध्वनि जो है वृत्ता की प्राप्त होगी, ठीक है? ये पहला कंडीशन हो गया। दूसरा कंडीशन है रेलगाड़ियाँ अगर एक दूसरे को पार कर लेती हैं, एक दूसरे को पार कर लेती हैं तो उस छोटे से कंडीशन को हम यहाँ पर बता देते हैं कि बी अब उसे पार कर चुकी है। बी अगर पार कर चुकी है तो दो कंडीशन हम देखेंगे। तो वी का वेग किस तरफ़ हो जाएगा? वी का वेग तो अभी भी हो जाएगा ये वी नॉट के रूप में, वी नॉट के रूप में इसका मान कितना? ये हमारे पास है 35 मीटर प्रति सेकंड, ठीक है? ध्वनि संचरण का वेग अब भी कहाँ पर है? वो दिशा ये बदल जाएगी और ये बनेगा 335 मीटर प्रति सेकंड, ठीक है? ये हमारे पास हो गया। तब की स्थिति पर हम देखते हैं तो दूसरी स्थिति हमारे पास बी के रूप में रेलगाड़ियों के एक दूसरे को पार करने के बाद की स्थिति, ठीक है? तो यहाँ पर हम एन डबल डैश कहते हैं जो श्रोता को प्राप्त होती है। इसका मान भी क्या रहेगा? एन, वास्तविक आवृत्ति। अब हम फिर से देखेंगे कि श्रोता के सापेक्ष ध्वनि संचरण का वेग कितना है। तो वी हमने कहा, ठीक है? अब दिशा दोनों की क्या हो जा रही है? वी और वी नॉट की दिशा एक ही दिशा पर है, इसलिए हम यहाँ पर ऋण करेंगे तो वी नॉट हमने कहा, और वी नीचे आएगा स्रोत के सापेक्ष ध्वनि संचरण का वेग, तो स्रोत वहां पर क्या है? तो स्रोत के लिए उसका वेग क्या है? स्रोत के लिए उसका वेग दूर की तरफ है, ठीक? जबकि ध्वनि संचरण का वेग तो दोनों की दिशाएं क्या है? विपरीत हैं, इसलिए ये दोनों जुड़ जाएंगी, वी धन वी एस हम कहेंगे उसे। तो एन डैश का मान हमारे पास कितना? एन का मान हमारे पास है 2220 हर्ट्ज, और यहाँ पर करेंगे तो 335, ऊपर पे हमने 35 घटा दिया और नीचे हम 35 जोड़ देते हैं तो हम सीधे लिखते हैं 370, ठीक है? 330 और 370 शून्य शून्य यहाँ से कट जाते हैं, तो एन डैश का, एन डबल डैश का मान हमारे पास कितना हमारे पास आ रहा है 1980 हर्ट्ज के रूप में, ठीक है? तो इस तरह से दूसरी कंडीशन पर जब रेलगाड़ी एक दूसरे को पार कर जाती है, तब अगर ये ध्वनि स्रोत से दूर जा रही हैं, ठीक है, तो हमें प्राप्त होने वाले आभासी आवृत्ति का जो मान होता है वो कॉमनली हमें कम सुनाई पड़ता है, ठीक है? तो दूसरी स्थिति पर जो आवृत्ति का मान होगा वो कम हो जाएगा। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।